हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा रखती हूँ आप सब अच्छे हो, खुश हो। और अगर आप पहली बार चैनल को विज़िट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना चैनल को, और बेल आइकन को भी ऑल पे कर देना। और अगर आपको relationship के रिगार्डिंग कोई एडवाइस चाहिए मुझसे और उसके लिए अगर आप कॉल बुक करना चाहते हो तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज करिए। इंस्टाग्राम का जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे के रखा है और वहीं पे मैं आपको कॉलिंग से रिलेटेड चार्जेस के बारे में बता दूंगी। और अगर ज़्यादा नीड है तभी आप कॉल बुक करना, वरना ऐसे वीडियो से आप काम चला सकते हो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, क्या आपका पार्टनर भी आपको तड़पाता है? वो आपको इग्नोर करता है या फिर उसको आपके दुखों से, आपकी आंसुओं से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है? अगर ऐसा सिचुएशन आपके साथ है तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना ताकि आप अच्छे से सारे पॉइंट्स को समझ सको। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। क्या करें, क्या करें अगर पार्टनर को हमारे दुख से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है तो ऐसे में हमको क्या करना चाहिए, आज इसी के बारे में मैं डिस्कस करूंगी दोस्तों। देखिए, बहुत सारी छोटी-छोटी गलती होती है जो हम करते हैं और उसके बाद पूरा का पूरा जो ये मैटर है ना हमारे हाथ से निकल जाता है, तब हमको समझ नहीं आता है कि हम करें तो क्या करें। तो सबसे पहली जो गलती हम करते हैं दोस्तों ऐसे सिचुएशन में जब हमारा पार्टनर हमको इग्नोर करता है या फिर उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो हम ना अपने रिएक्शन देने लगते हैं उसको कि तुम क्यों मुझे इग्नोर कर रहे हो, तुम कॉल नहीं करते हो, तुम मैसेजेस नहीं करते हो। ठीक है, हम ये उसको जता देते हैं कि देखो तुम्हारे फ़र्क ना पड़ने से मुझे कितना फ़र्क पड़ रहा है। तो ये हमारी सबसे बड़ी गलती है कि हम रिएक्शन देते हैं उसको, ये बताते हैं, झगड़ते हैं उससे, कंप्लेंट्स करते हैं उसको कि तुम पहले जैसे नहीं हो, पहले जैसे प्यार नहीं करते हो मुझसे, या फिर तुम मुझे तड़पा रहे हो, मैं तड़प रही हूँ, मुझे हर्ट हो रहा है। तो ये सारी शिकायतें हम पार्टनर के सामने करते हैं और इससे उसका जो ईगो है ना वो और ज़्यादा बूस्ट होता है और वो आपको डबल तड़पाता है या तड़पाती है, बहुत ज़्यादा तड़पाता है वो। तो क्या करना चाहिए ऐसे सिचुएशन में, उस पॉइंट पे आते हैं। सबसे पहले तो आपको रिएक्शन बिल्कुल भी नहीं देना है कि तुम मुझे क्यों तड़पा रहे हो, तुम मुझे पहले जैसे प्यार नहीं करते हो, या फिर कॉल मैसेजेस क्यों नहीं करते हो। ये सारे जो आपके क्वेश्चंस हैं ना, इसको आपको डिलीट करना होगा अपने दिमाग में से। आपको ना उसको पूछना है कि तुम मुझे क्यों कॉल नहीं करते हो, क्यों मैसेजेस नहीं करते हो, या फिर आपको ये बिल्कुल उसको शिकायत नहीं करना है कि आप मुझे तड़पा रहे हो, मुझे हर्ट हो रहा है, ये सब कुछ नहीं बोलना है। आपको एकदम साइलेंट रहना है और ना आपको उसको एक कॉल करना है, ना आपको उसको एक मैसेजेस करना है। ठीक है, बिल्कुल आपको कॉल मैसेज करना बंद करना होगा। लेकिन ये कॉल मैसेज करना आपको तभी बंद करना होगा जब आपका पार्टनर आपको बहुत तड़पा रहा होता है या फिर वो आपको जानबूझ के इग्नोर करता है, हर्ट करता है, तब आपको ये काम करना है। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है पहले भी कि अच्छा खासा जो रिलेशन है उसका बैंड बजा लेते हैं ऐसे ज़बरदस्ती का ये सारी टिप्स को फॉलो करके। तो अगर आपका रिलेशन अच्छा है, अगर पार्टनर अंडरस्टैंडेबल है, तो ये टिप्स प्लीज़ मत अप्लाई करना। अगर पार्टनर आपको तड़पाता है, इग्नोर कर रहा है, बहुत दिनों से आपको हर्ट कर रहा है, तभी ये आप टिप्स अप्लाई करना, ठीक है। सबसे पहले तो आपको कंप्लेन करना बंद करना होगा। सेकंड जो पॉइंट है वो है आपको उसको कॉल मैसेजेस बिल्कुल नहीं करनी है, एकदम आपको उसको छोड़ देना है खुला। ना आपको कॉल करना है, ना आपको मैसेजेस करना है, ना आपको उसके सामने ये दिखाना है कि मैं तुम्हारे बिना बहुत तड़प रही हूँ या तड़प रहा हूँ, तुम प्लीज़ मुझे कॉल मैसेजेस करो। ये सब आपको कुछ नहीं शो करना है, ना आपको उसको जताना है। तीसरा जो पॉइंट है वो है आपको अपने माइंड को बिज़ी करना है। और माइंड को बिज़ी करने के लिए आप कोई कोर्स ज्वाइन कर सकते हो, आप कोई स्टडी कर सकते हो, आप सिंगिंग डांसिंग अगर आपको हॉबी है तो वो सब आप कर सकते हो, ताकि आपका माइंड जो है वो किसी चीज़ में एंगेज रहे। अगर आपका माइंड एंगेज रहेगा तो आप पार्टनर को लेके कम सोचोगे, और पार्टनर को लेके कम सोचोगे तो आपको हर्ट भी कम होगा, ठीक है। तो ये आप ज़रूर ट्राई करना किसी चीज़ में एंगेज होने के लिए। और फोर्थ जो पॉइंट है वो है कि आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है। हाँ, लोगों के अंदर ये चीज़ बहुत होता है फियर ऑफ लॉस्ट, कि अगर हम ऐसे करेंगे, अगर हम पार्टनर से बात नहीं करेंगे या फिर हम उसको कॉल मैसेजेस नहीं करेंगे तो वो मुझे छोड़ के चला जाएगा। तो ये चीज़ आपको बिल्कुल भी अपने मन में नहीं लाना है, क्योंकि देखिए अगर आपके life में ऐसा कोई पार्टनर है जो आपको इतना तड़पा रहा है या इतना आपको इग्नोर कर रही है, तो ऐसे पार्टनर से पार्टनर का ना होना अच्छा है। ऐसा पार्टनर अगर आपके life से चला जाता या चली जाती तो आपके लिए ही अच्छा है, ठीक है। और आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है, फियर ऑफ लॉस्ट यहाँ पे बिल्कुल मत लाना कि मैं अगर ऐसे करूँगी वैसे करूँगा तो फिर पार्टनर छोड़ के चला जाएगा, क्योंकि कुछ नहीं जाता है कोई, सबकी जो अकड़ है ना वो ठिकाने आ जाता है। और अगर पार्टनर आपको छोड़ के चला भी जाता है तो आपको इतना फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि पार्टनर के आने से पहले भी आपकी life चल रही थी ना। ऐसा तो नहीं था कि पार्टनर के आने के बाद ही आप अपना जीवन को जिए हो, ऐसा तो है नहीं ना। और हमारी सबसे बड़ी यही गलती होती है दोस्तों कि हम ना एक इंसान को भगवान बना देते हैं। तो ये आपकी गलती है कि आपने उस इंसान को इतना ज़्यादा महत्व दिया, इतना ज़्यादा आपने उसको इम्पोर्टेंस दे दिया है कि आपने उसको इंसान से भगवान बना दिया है। तो ये आपकी गलती है, आपकी पार्टनर की यहाँ पे गलती नहीं है। तो ये चीज़ को समझो और किसी चीज़ में एंगेज हो जाओ। एंगेज हो जाओ मतलब दिखावे के लिए नहीं, एकदम जेन्युइनली आपको किसी चीज़ में एंगेज होना है, चाहे वो कोई कोर्स हो, चाहे जिम हो, आप वर्कआउट कर सकते हो, उससे भी जो डिप्रेशन है या फिर जो ओवर थिंकिंग है वो हमारा बहुत कंट्रोल होता है। योगा कर सकते हो, मेडिटेशन कर सकते हो, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पे आप अपने माइंड को एंगेज कर सकते हो, ठीक है। और आपको बिल्कुल भी डरना नहीं है कि वो चला जाएगा तो मेरा क्या होगा, मैं तो फिर मर जाऊंगा या मर जाऊंगी, मैं तो जी नहीं पाऊंगा या जी नहीं पाऊंगी। ये सबसे बड़ी मिसकंसेप्शन है, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं होता है, क्योंकि कोई किसी के लिए अपनी life तो नहीं रोक सकता है ना, ज़िंदगी तो चलेगी। और ऐसे इंसान से अच्छा है कि आप सिंगल रहो, अपने life को एंजॉय करो। क्योंकि देखो, जब हम किसी से प्यार करते हैं ना, जब हम किसी के साथ relationship में आते हैं ना, तो यही सोच के आते हैं कि इस इंसान के साथ मैं खुश रहूँगा या खुश रहूँगी। लेकिन अगर आपके पार्टनर के तरफ से आपको खाली दर्द, इग्नोरेंस, हर्ट ये सब ही मिल रहा है, तो ऐसे पार्टनर का ज़िंदगी में होना ज़रूरी नहीं है। ऐसे पार्टनर का ज़िंदगी से जाना ज़रूरी है। और ऐसे पार्टनर अगर आपके life से चला जाएगा तो आपके लिए ही अच्छा है, ठीक है। आप अपने life में खुश रहोगे, अच्छे से जी पाओगे life को। तो ये सारी टिप्स आप फॉलो करो। अगर उसके मन में जेन्युइन फीलिंग्स है आपके पार्टनर के मन में, और आपको वो तड़पाता है या फिर आपको इग्नोर करता है और उसको ये सेटिस्फैक्शन है कहीं ना कहीं कि आपको इस चीज़ से फ़र्क पड़ता है, तो आप उसको कभी छोड़ के नहीं जाओगी या नहीं जाओगे। तो अगर उसके मन में थोड़ा सा भी फीलिंग्स है ना, तो वो पार्टनर जो है आपका वो झक मार के आपके पास आएगा, अगर आप भी से आप ये सारी चीज़ें अप्लाई करना शुरू कर दोगे तो। फर्स्ट मैं थोड़ा सा आपको पॉइंट्स को याद दिला देती हूँ कि कौन सी कौन सी पॉइंट्स आपको फॉलो करना है। फर्स्ट है आपको बिल्कुल रिएक्शन नहीं देना है। सेकंड जो है वो है आपको कोई कंप्लेन नहीं करना है कि आ, ये क्यों नहीं कर रहे हो तुम, मैसेज क्यों नहीं कर रहे हो, कॉल क्यों नहीं कर रहे हो, ठीक है। आ, ये सब आपको बिल्कुल बंद करना होगा। थर्ड जो पॉइंट है वो है आपको आ, किसी चीज़ में एंगेज होना है, कोई कोर्स हो सकता है, कोई हॉबी हो सकता है, ताकि आपका जो माइंड है वो डाइवर्ट रहे। फोर्थ जो पॉइंट है वो है आपको बिल्कुल डरना नहीं है, आगे Move On करना है, ठीक है। अगर उसको आपके साथ रहना होगा तो वो ज़रूर आपके पास आएगा, ज़रूर आपके पास आएगी, झक मार के आएगी, ठीक है। लेकिन उसके लिए अपने आप को स्ट्रॉन्ग करो, क्योंकि देखो जब हम किसी के पीछे दीवाने की तरह बिहेव करते हैं ना, दीवाना बन जाते हैं या दीवानी बन जाते हैं, तो उस इंसान को ना हम दिखते नहीं हैं, लेकिन उसी इंसान के सामने जब हम अपने आप को स्ट्रॉन्ग करके पेश करते हैं ना, तो वही इंसान ये सोच के परेशान हो जाता है कि ये ऐसे कैसे हो सकता है या हो सकती है, ठीक है, ये इतनी स्ट्रांग कैसे हो सकता है, या फिर ये तो मेरे बिना जी नहीं पाती या जी नहीं पाता, ये कैसे ऐसे हो सकता है। तो ये बात ना उसके ईगो पे जाके हर्ट करती है और फिर उसको आना पड़ता है आपके पास, झक मार के आना पड़ता है, ठीक है।